जाए भाइब भाइब लिवान वलकेम बेट तो मैं चैनल तो गाइस आज का रेसिप हैं काला जामून स्वेज्ट जो कि आप बजर से खरीट के खाते हो पर आप घर में कैसे आसानी से बिनाओ सकते हो तो वही आपके साथ शेयर कहना है और खाने में घर का जो कला जामून होता है वजर से भी तीस्ती होता है तो चलेए गाइस रेसिपी शुरू करते हैं सबसे पहले हम शुगर शिरफ बनाएंगे इसके लिए मैंने पैन में डाल दिया है पानी और इसके साथ मैं शुगर एट करी हूँ तो शुगर मैंने 500 ग्राम एट किया है और शुगर शिरफ बनाते वक्त आप इलाईची की पावड़र ज़रूर एट कहना इसे देने से इसका टेस्ट और भी बढ़िया लगता है और जादा पतला कर लोगी तो खाने में भी टेस्टी नहें लगेगा तो यह हो गया या नहीं आपको कैसे चेक करना है तो देखिए उंगली के बीच में आपको एसे ही दबा कर देखना है हनी जैसा लगता है तो ये हो गया है और ही जो शुगर शीरे फेना इसे आपको एक तार दो तार गारा करके नहीं करना है हाथों में चीपक जाए इतना था कि आपको करना है और गयत को बैंद कर देना है तो चलिए देखिए अभी छेना को हम त्यार कर लेते हैं यानि कि छेना को अच्छे से मसलना पड़ेगा हमें तो छेना का जो पानी है न मैंने अच्छे से मिचोर के अलग कर दिया तो ये cotton की कपड़ों में आप ले लेना छेना को और इसका जो पानी है इसे अच्छे से निकाल लेना तो देखिए छेना में मसल रही हूँ और छेना मेंने हफ कप की हिसाद से लिया है छेना से जादा आप मावा लोगे तो ये खाने में और भी टेस्टी लगेगा घर में आप कला जबन बना रहे हो तो स्वाद में कॉप्रमाइस क्यों तो इसलिए आप हफ कप छेना लेना और एक हफ से जादा आप मावा लेना तो इसका टेस्ट और भी बढ़िया लगेगा और आपके पास मावा नहीं तो कोई नहीं आप पाउडर मिल्क भी इसमें एड़ कर सकते हो इस प्रोसेस में आप पाउडर मिल्क एड़ कर देना और हातों की धंसे एसे ही हमें प्रेस करकर के इसे मसलना पड़ेगा और इसे इतना तक मसल ना होगा जब तक ना छेना का टेक्सचर जो है ना क्रीमी जैसा ना बन जाए तब तक हमें ऐसे ही मसल ना पड़ेगा और आप अच्छे से मसलोगे तो काला जमूल आपका अच्छा बनेगा बड़िया बनेगा तो चलिए अच्छे से मसल लेते हैं और इसे आपको हातों की थम के मदब से इसे ही प्रेस करकर के मसलना होगा और तब तक मसलना पड़ेगा जब तक ना इसका जो टेक्स्चर है वो क्रीमी जैसा ना मन जाए तब तक हमें ऐसे ही मसलना पड़ेगा तो चलिए अभी इसके साथ मैदा एट कह लेते हैं तो इसके अभी मैदा और बेकिंग पावडर जो मैंने पहले से एट करके रखा है बेकिंग्पावडर के साथ मैदा तो मैदा आप ज्यादा नहीं एट करना ज्यादा आप मैदा एट कर लोगे तो जो काला जमुन है न वो हर्ट बन जाएगा और इसलिए आपको छेना का जो पानी है न वो अच्छे से आपको निचोर लेना पड़ेगा नहीं तो क्या होगा जितना नरम पर जाएगा आपका डो इतना ही आपको मैदा मीक्स करना पड़ेगा और आपका गुलाब जमुन आचा नहीं बनेगा और देखिए इसके साथ मैंने मावा एट केर दिया इस प्रॉसस में आप इलाईची की पारोडर भी एट कर सकते हो पर मैं नहीं एट करूंगी क्योंकि मैंने शुगर शीरफ में एट केर दिया था और अभी जो डो हेब एक ससाथ मैं नहीं मसलूंगी थोड़ा थोड़ा करके डोलूँगी और इसे अच्छे से मसलूँगी और फिर चुटा चुटा बॉल्स बिनाऊंगी तो आप काला चामुन लंबाई से भी कर सकते हो इसका शेप चो है न वो आप अपनी ही साथ से एट कहले न अब स्टफिंग में आप और काला चामुन में कुछ स्टफिंग देना है तो आप ड्राइफूर्स के साथ मावा एड़ करके आप स्टफिंग एड़ कर सकते हो पर मैं ऐसे ही से फ्राइब करूंगी ऐसे भी खाने में टेस्टी लगता है और बॉल्स में आते बगत आपको एक बात का ध्यान रखना कि हमें बॉल्स को अच् है तो चलिए ऐसे ही में सारे जो काला जामूने इसे रेड़ी कर लूँगी बॉल्स को रेड़ी करके फिर हम इसे फ्राइब करेंगे और फ्राइब करती समय आपको एक बात का ध्यान रखना है कि तेल हमारा धुएदार गरम ना हो तेल आपको गरम करके फिर गेस को बंद क हतों से ऐसे ही चलाते हुए आपको गेस को अन कर देना है क्योंकि आप ध्यादर गरम कर लोगे ओल तो क्या होगा बाहर से जल जाएगा गुलब जामून और नीचे से लग सकता है तो इसलिए आप इस प्रसेस को ज़रूर आजबाएं और गॉलब जामून और काला जामून बाहर से और गुलब जामून सौफ्ट तो इसलिए क्या होता है कि गुलब जामून थोड़ा सा कम टेम लगता है फ्राइग करने में और कला जामून थोड़ा सा बक्त लगा कर इसे फ्राइग करना पड़ता है तो इसलिए धीमी आज पर मैं इसे फ्राइग करूंगी और द जो बाकी जो डो है ना इसे फिर से मसल लेना और मसल के फिर से आप बॉल्स बना लेना ऐसे करोगे तो क्या होगा कि बॉल्स आपका अच्छा बनेगा तो काला जमुन में क्रेक नहीं पड़ेगा और दिखने में भी अच्छा लगेगा बढ़िया लगेगा तो चलिए लास मे आपको दिखा देती हूँ कि इसे आपको fry करना है देखे मैं हाथों से ऐसे ही देख रही हूँ ज्यादा हीट तो नहीं हुआ है तेल और इसके बाद मैं बॉल्स को छोड़ रही हूँ तो एसे ही आप करना नहीं तो क्या होगा मैंने पहुरी भी कहा है उपर से जल सकता है और नीचे लग सकता है तो एसे ही आपको कंची को चलाते हुए इसे फ्राई करना है बहुत ही इजी रेसिपी है आप कुछ टीप्स को फॉलो करोगे तो आपका जो कला जामुन है बहुत ही बढ़िया बढ़ेगा आप ऑईल के बदले घी से भी फ्राई कर सकते हो मैंने रिफाइन रोल से फ्राई किया है आप घी से फ्राई करके भी देखो आप खाओगे तो ये और भी तेस्टी लगेगा तो गाइस कला जाम उनका रेसिपी आपको अच्छे लगे तो लाइक शेयर कर देना और जो मेरे चैनल पे नए है प्लीज मुझे सब्सक्राइब कर देना तो आज के लिए वैसी इतना ही मिलते हैं नेक्स वीडियो में दपने के लिए बाबाई